patna में विपक्ष की इस बैठक पर बीजेपी नेता Shahnawaz Hussain ने कहा कि ये सब मुंगेरी लाल के सपनों जैसा है।
बिहार के patna में तमाम विपक्षी दल जुड़कर मंथन कर रहे हैं कि कैसे 2024 में नरेंद्र मोदी को घेरा जाए। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ बीजेपी के नेता हैं Shahnawaz Hussain साहब। शाहनवाज जी, किस तरह से देखते हैं जिस तरह से विपक्ष एकजुट हो रहा है, बड़ी चुनौती है आप लोगों के लिए?
कोई चुनौती नहीं है, कोई परवाह नहीं है। पूरा देश जानता है कि देश की जनता का गठबंधन मोदी जी के साथ है। देश की जनता के दिल में मोदी जी बसते हैं और कई दल हैं जो मोदी जी के विरोध के नाम पर टिके हुए हैं, वो इकट्ठे हो गए। उनके ना उनके नेता अलग हैं, नीति अलग है, नेतृत्व अलग है, विचारधारा अलग है। सिर्फ मोदी जी के विरोध में एक दूसरे को गाली देने वाले इकट्ठे बैठकर भी क्या करेंगे?
लेकिन आज राहुल गांधी ने वहां पहुंचकर फिर कहा कि ये लड़ाई नफरत के खिलाफ है, जो बीजेपी देश में नफरत फैला।
हाँ, वही बिहार में तो उनको जरूर ही नफरत याद रखना चाहिए, क्योंकि congress के दौरे इख्तदार में ही नवासी में जब राजीव गांधी जी पीएम थे तो भागलपुर का सबसे बड़ा हिंदू मुस्लिम दंगा हुआ था। नफरत तो तब थी और उसके बाद congress वहाँ ख़त्म हो गई। तो नफरत तो उस दौर में देखी, आज तो पूरे देश में अमन अमान है, मोहब्बत है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास है।
लेकिन सर, विपक्ष जिस एजेंडे पर मंथन कर रहा है कि 2024 में विपक्षी पार्टी का एक उम्मीदवार हो, ज्वाइंट उम्मीदवार हो, बीजेपी के खिलाफ हो, ऐसे में लगता नहीं कि आप लोगों को बेहद मुश्किल हो जाएगी अगर एक उम्मीदवार विपक्ष का होता है, ज्वाइंट उम्मीदवार बीजेपी के खिलाफ?
देखिए, ज्वाइंट होके क्या होने वाला है, कितने सब इकट्ठे हो जाएंगे। देश की जनता ने तो मन बना लिया है, मोदी जी के मुकाबले में कौन होगा? नाम बताने की हिम्मत है किसी को? आज ऐलान कर देंगे क्या? है हिम्मत तो ऐलान कर दें कि मोदी जी के खिलाफ किसके नेतृत्व में लड़ेंगे। ये सब महत्वाकांक्षी लोग इकट्ठा हुए हैं, सबके मन में मुंगेरी लाल के हसीन सपने, सबको लगता है कि कुछ सीट मिल जाएगी तो हमारी लॉटरी लग जाए, लेकिन लॉटरी लगने वाली नहीं है। पहले से ही मोदी जी पीएम बनेंगे, इसमें कोई शक नहीं।
तो आपको लगता है कि बारातियों को दूल्हे का अनाउंसमेंट करना चाहिए, बारात तो उनकी तैयार हो रही है।
ये बाराती ऐसे हैं जो सामने दिख रहे हैं कि इकट्ठे हैं, अलग-अलग एक दूसरे के खिलाफ तलवार खींच लेंगे। तो ये आज के लिए कुछ पल के लिए इकट्ठा है, ये पल दो पल का साथ है, उसके अलावा कुछ होने वाला नहीं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो बीजेपी को लगता है कि भले ही ये बैठक हो रही हो, लेकिन उन्हें 2024 में कोई ज्यादा चुनौती नहीं होगी। Brahma Prakash Dubey, Zee Media, Delhi.
Zee News.